रामनाद कोविन राश्रुपती पत की शपत लेकर देश के प्रतम पुरुष बने तो वहीं उनकी पतनी सविता कोविन देश की प्रतम महिला बन जगी है ये दिन जितना राश्रुपती कोविन के लिए अधिहासिक है उतना ही खास उनकी पतनी सविता के लिए भी है तो आज के दिन स्पेशल दिखने के लिए उन्होंने दो घंटे में तीन विशेश साड़ियां बदली जी हाँ उन्होंने घर से निकलते वक्त और राजखार जाने के लिए पहली साड़ी बदली गुलाबी सिल्ग की साड़ी पहन को वो राजखार पहुँची वहीं इसके बाद उन्हें पूर्व राष्ट्रपती प्रणव मुखरजी से भेंट करने के लिए पहले एक और साड़ी बदली और फिर बनाक्ष्टी साड़ी में नजर आई इससे लगता है कि इस एतिहासिक दिन के साथ साथ श्रीमती कोविन की सारिया भी उतने ही यादगार रहेंगी